हेलो गाइस व्हाट्स अप, क्या हाल चाल है सबके? Good morning all of you. जल्दी से एक बार कंफर्म कर देना। यस, सबको आवाज आ रही है क्या? Audible, visible, everything is perfect. आज की जो क्लास है it will be based on the chapter straight lines, ठीक है? तो JEE Flash की आपकी सीरीज चल रही है एंड डेफिनेटली यहाँ पे हम एक घंटे के अंदर पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज कर रहे हैं। Complete theory will be there, quick revision करेंगे पूरे स्ट्रेट लाइंस का। उसके बाद यहाँ पे काफी सारे कॉन्सेप्ट्स हम डिस्कस करेंगे, जो भी मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस है उसकी बात भी हम करेंगे, है ना? तो डेफिनेटली आप अगर JEE Flash वाली सीरीज को फॉलो कर रहे हो और स्पेशली लास्ट मोमेंट पे फॉलो कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको इससे फायदा होने वाला है। jee main में आपकी परसेंटाइल यहाँ पे डेफिनेटली इंक्रीज होगी। बट ये जो सीरीज है इसको आपको शिद्दत से फॉलो करना पड़ेगा, पूरी की पूरी सीरीज को फॉलो करना पड़ेगा। JEE Flash में हम एक घंटे के अंदर पूरा पूरा चैप्टर रिवाइज करते हैं, क्विक रिविजन करते हैं थ्योरी का, प्लस बीच बीच में हम बहुत सारे क्वेश्चंस की बात करते हैं, कॉन्सेप्ट्स की बात करते हैं, जो भी मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस होता है, जो गलतियां आप कर सकते हो, मिस्टेक्स, है ना। स्ट्रेट लाइंस में स्पेशली हम बात करने वाले मिस्टेक्स जो आपको एग्जाम में नहीं करनी है, है ना। स्पेशली वो मॉड वाले क्वेश्चंस आते हैं और मॉड वाले क्वेश्चन में जेई वाला आपको फंसाता है, तो आपको फंसना नहीं है। जो भी एनवीएंस है स्पेशली आपको ध्यान रखना है कि भाई गलतियां अपने को नहीं करनी है। स्पेशली मॉड का तो बहुत खास करके ध्यान रखना है, क्योंकि स्ट्रेट लाइंस में बहुत सारे फॉर्मूलाज है, है ना। परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला हो गया, एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला हो गया, तो काफी सारे फॉर्मूलाज है। Angle between two straight lines का फॉर्मूला हो गया, और ये जितने भी फॉर्मूलाज है हर एक में मॉड है, और मॉड का ध्यान आपको रखना पड़ेगा, क्योंकि जब भी मॉड हटेगा, अपना नारा आपको याद होगा शायद, है ना। हमने पिछली क्लास में जब स्ट्रेट लाइंस पढ़ा था तो हमने यही नारा लगाया था कि भाई जब भी मॉड हटेगा तो प्लस माइनस आएगा, मॉड को हटाओ प्लस माइनस लगाओ, याद आया है ना। तो वो वो मॉड का ध्यान रखना पड़ेगा। तो वो सारे फॉर्मूलाज हम डिस्कस करेंगे, एक एक करके सारे कॉन्सेप्ट्स भी हम डिस्कस करेंगे। तो डेफिनेटली एक बार कंफर्म कर लो, फटाफट से जुड़ जाओ, यस और नो। हाँ, सॉन्ग गाना, यस एग्जैक्टली, है ना। तो वो सॉन्ग्स भी आएंगे, सारे के सारे गाने भी आएंगे एंड डेफिनेटली तो चालू करते हैं, ठीक है। स्ट्रेट लाइंस आज का चैप्टर है, सिंपल सा चैप्टर है वैसे तो, बट बच्चे अपने दिमाग में कुछ ज्यादा ही इसको बड़ा करके रखते हैं। बट वैसे अगर देखा जाए तो स्ट्रेट लाइंस में कुछ ज्यादा खास है नहीं। स्ट्रेट लाइन सर्कल सबसे ज्यादा स्कोरिंग है पूरे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, ठीक है। तो जिन जिन को कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से स्पेशली डर लगता है, आप एटलीस्ट अच्छे से फॉर्मूलाज वगैरह रिवाइज करके चले जाओ, then also I am I can guarantee कि काफी सारे क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाएंगे। स्पेशली स्ट्रेट लाइन में तो फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और फॉर्मूलाज पता है ना तो आप डेफिनेटली क्वेश्चंस को कर लोगे। बट ये आना चाहिए, ये नहीं कि सर हमने तो लास्ट मोमेंट पे रखा था कि लास्ट में फॉर्मूलाज याद करेंगे और अभी तक फॉर्मूला याद ही नहीं हुआ है। तो वो जो लास्ट मिनट वाली चीज है वो डेफिनेटली आपको अभी करनी पड़ेगी, क्योंकि यही तो लास्ट मिनट है। अब ज्यादा मिनट्स बचे नहीं है, <laughs> अब आप डेज में नहीं मिनट्स में कैलकुलेशन करो, ठीक है, क्योंकि अब दिन नहीं, अब कुछ घंटे बचे <laughs> जेई के एग्जाम में, ठीक है। खैर चलो स्टार्ट करते हैं। Live daily dot me slash atoms पे आपको कंप्लीट नोट्स एंड LECTURES मिल जाएंगे इस सीरीज के। बाकी सीरीज भी है, बाउंस बैक सीरीज है, 45 डेज क्रैश कोर्स है, तो वो सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएगी, है ना। और स्पेशली मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आज एक स्पेशल क्लास भी है, ठीक है, today there is a special class also. तो अगर किसी को स्ट्रेट लाइंस के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं तो special class is there at twelve thirty, है ना। एक स्पेशल क्लास साढ़े बारह है और दूसरी स्पेशल क्लास है चार बजे, ठीक है। तो इसमें हम स्पेशली क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले, खाली क्वेश्चंस। तो अगर आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है तो पहली क्लास साढ़े बारह और दूसरी क्लास चार बजे, ये दोनों क्लासेस को आप बिल्कुल भी मिस मत करना, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं। बाकी अगर आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे आ रहे हो तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको मल्टीपल एजुकेटर्स का एक्सेस मिल जाएगा, है ना। वाइब्रेंट क्लासेस, बंसल क्लासेस, ये सारे के सारे एजुकेटर्स आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे, है ना। तो best of the best educators से आप पढ़ सकते हो। बहुत सारी बेहतरीन रैंक्स प्रोड्यूस करी अनअकैडमी ने, तीन बार लगातार hundred percentile, all India rank one, ये सारी की सारी रैंक अनअकैडमी ने ही निकाली है, ठीक है। तो NV live is the code, इसको आप कभी भी ज्वाइन कर सकते हो। NVLIVE use करोगे तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। स्पेशली अभी जो 23 एस्पिरेंट्स है उनके लिए बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं, थर्टींथ अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा। आप एक साल का सब्सक्रिप्शन अभी के लिए प्लान कर सकते हो, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करते हैं, है ना। एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे। स्टार्टिंग में कुछ बेसिक बेसिक फॉर्मूलाज जो है वो उसको रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो पहला है डिस्टेंस फॉर्मूला। अगर दो पॉइंट, ये तो खैर बचपन हो गया, टेंथ स्टैंडर्ड में ये सब पढ़ाया जाता है, डिस्टेंस फॉर्मूला, सेक्शन फॉर्मूला, तो इसको फटाफट से देख लेते हैं, ठीक है। इसमें I think किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। X two minus x one का square, y two minus y one का whole square, distance formula simple है। उसके बाद सेक्शन फॉर्मूला, वो भी सिंपल है, है ना। आपको क्या करना है, एक कोई भी एक पॉइंट है जो कि डिवाइड कर रहा है इस पूरे लाइन सेगमेंट को एम इस टू एन के रेशियो में, तो क्रॉस मल्टीप्लाई से याद करो इसको। इसको याद करने का तरीका cross multiply, this into this, है ना, एम इंटू एक्स टू और एन इंटू एक्स वन, देखो यही तो है, m x two plus n x one. Similarly y में भी है। तो सेक्शन फॉर्मूला ये है इंटरनल डिवीजन, ये एक्सटर्नल डिवीजन। एक्सटर्नल में क्या आता है, माइनस माइनस आता है, ऊपर भी माइनस नीचे भी माइनस। तो अगर इंटरनल है तो प्लस प्लस, एक्सटर्नल है तो माइनस माइनस, ठीक है। तो ये सिंपल है। अच्छा, एरिया ऑफ द ट्रायंगल, ये सुपर इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इसके ऊपर इनफैक्ट आप डायरेक्ट क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो किसी को याद है क्या एरिया ऑफ द ट्रायंगल कैसे निकालते हैं अगर तीनों वर्टेक्स गिवन है तो? If all three vertices are given तो area of the triangle will be half. यहां पे आप लिखोगे x one y one one, फिर उसके बाद x two y two one, x three y three one. लेकिन अभी भी इसमें एक चीज है जो मिसिंग है। क्या ये फॉर्मूला होता है एरिया ऑफ ट्रायंगल का? क्या ये फॉर्मूला सही है? ये फॉर्मूला सही तो है लेकिन थोड़ा अधूरा अधूरा सा लग रहा है। अधूरा अधूरा सा क्या लग रहा है? अरे भाई मॉड लगाओ, मॉड, क्योंकि एरिया कभी नेगेटिव नहीं हो सकता ना, तो मॉड। और बहुत बार आपसे क्वेश्चन उल्टे ही पूछेंगे।
एनटीए वाले या जेई वाले जो है वो बेसिकली उल्टे उल्टे सवाल ही पूछेंगे, आपको एरिया दे देंगे और यहां से कुछ ना कुछ मिसिंग होगा, ये x one y one x two y two इनमें से कुछ पूछ लेंगे आपसे, एरिया आपको दे देंगे। तो जब भी ये मॉड हटेगा तो प्लस माइनस आएगा। अगर मान लो आपको क्वेश्चन में गिवन है कि area of the triangle is ten, तो आप एक बार इक्वेट करोगे टेन से और एक बार इक्वेट करोगे माइनस टेन से, तो यहां से जो भी मिसिंग होगा, लेट से एक्स वन मिसिंग है तो एक्स वन के दो आंसर आएंगे। तो मॉड हटाओ और प्लस माइनस लगाओ, उल्टे सवाल ही आएंगे इसमें, क्योंकि तभी तो आप गलती करोगे। तो जब जब जो भी फॉर्मूला में मॉड है उसका स्पेशली ध्यान रखना है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल का भी एक एनवी स्टाइल मैंने आपको सिखाया था, किसी को याद है क्या? अगर एक क्वाड्रिलेटरल दे दिया जाए तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है, कोई भी ऐसा नहीं करेगा कि सर इस क्वाड्रिलेटरल को दो ट्राइंगल में डिवाइड कर दो और दोनों ट्राइंगल के एरिया निकाल लो, वो बेकार मेथड है, सबसे मतलब बहुत ही ज्यादा बेकार मेथड है। अच्छा मेथड क्या होता है, एनवी स्टाइल। एनवी स्टाइल में मैंने आपको एक टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट दिखाया था, इसका वैल्यू निकाल लो, इसमें भी मॉड आएगा, ठीक है, इसमें भी यहाँ पे मॉड लगा लो आप। तो बेसिकली आपको कुछ नहीं करना है, डायगोनल्स लेने है ना, आपको डायगोनल्स लेने। मान लो जैसे फॉर एग्जांपल ये डायगोनल, तो ये वाला पॉइंट आपका है एक्स वन वाई वन, ये पॉइंट है एक्स टू वाई टू, ये पॉइंट है एक्स थ्री वाई थ्री और ये पॉइंट है एक्स फोर वाई फोर। समझ गए ना? तो आपको डायगोनल सब्ट्रैक्ट करना है। यहाँ पर देखो x three minus x one, तो x three minus x one या x one minus x three, ठीक है। तो कोई भी आप एक ले सकते हो, आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो x one minus x three, y one minus y three, वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। फिर ये दूसरा डायगोनल है, दूसरा डायगोनल क्या है, x two minus x four और y two minus y four. तो दोनों डायगोनल्स ले लो, डायगोनल्स को सब्ट्रैक्ट करके टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट बना लो, वहां से सीधा आपका एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल आएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट फॉर्मूला है, इसको आप याद करके रखो। इन केस अगर एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल आएगा एग्जाम में तो you can directly use this. दो ट्राइंगल में डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, खाली डायगोनल्स को यूज कर लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं slope of the straight line, ठीक है। स्लोप निकालना हालांकि बहुत आसान है, है ना, बेसिक बेसिक चीजें आई थिंक आपको पता होगी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई straight line है जिसका angle with the positive direction of x axis अगर थीटा है तो स्लोप हो जाएगा टेन थीटा। यहाँ पे थीटा का जो वैल्यू होता है वो जीरो और पाई के बीच में ही होता है, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट या सेकंड क्वाड्रेंट, थर्ड और फोर्थ में कभी नहीं होता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो थीटा है it will be either in the first quadrant और in the second quadrant, third और फोर्थ में कभी होता ही नहीं। अगर लाइन मान लो ऐसी भी होगी ना, let's say this is the straight line, तो भी एंगल आपका जो होगा वो 180 से कम ही होगा, 180 से ज्यादा एंगल कभी आएगा ही नहीं। आप कैसी भी लाइन बना लो, 180 से ज्यादा एंगल कभी हो पाएगा? कोई भी लाइन बना लो 180 से ज्यादा आएगा ही नहीं कभी भी, ठीक है। तो हमेशा ये जीरो और पाई के बीच में ही रहता है, tan theta is the slope, ठीक है। अच्छा, अगर दो पॉइंट गिवन है तो इसमें स्लोप कैसे निकालेंगे? अगर दो पॉइंट गिवन है तो बस delta y by delta x, मतलब y two minus y one, slope कैसे आएगा, ऐसे आएगा, और x two minus x one. तो अगर दो पॉइंट गिवन है तो भी हम आराम से स्लोप निकाल लेंगे।
Easily we can find out slope by using this formula, delta y change in y divided by change in x. ठीक है, तो ये आपका हो गया टू पॉइंट फॉर्म। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं कोलिनियरिटी ऑफ थ्री पॉइंट्स। तो इसमें कॉन्सेप्ट बता दो, इसमें वैसे दो तीन कॉन्सेप्ट्स होते हैं, बट सबसे बेस्ट मेथड कौन सा होता है? तीन पॉइंट कोलिनियर का क्या मतलब? तीन पॉइंट कोलिनियर मतलब they are lying on the same straight line. तो हम कैसे चेक करेंगे कि तीन पॉइंट कोलिनियर है कि नहीं? इसका क्या मेथड होता है? एक बार, हाँ, एरिया जीरो, एक मेथड तो ये है कि एरिया जीरो कर दो, और इसका दूसरा मेथड भी है कि आप स्लोप को इक्वेट कर दो। तो यही दोनों बेस्ट मेथड है। और भी इसमें मेथड्स होते हैं बट वो फालतू वाले मेथड है, तो उसको जानने की कोई जरूरत ही नहीं है, है ना, उसको हम कभी यूज ही नहीं करेंगे। एक जैसे डिस्टेंस फॉर्मूला वाला मेथड होता है कि ये डिस्टेंस निकालो, ये डिस्टेंस निकालो, टोटल डिस्टेंस निकालो, फिर A B plus B C equal to A C, लेकिन डिस्टेंस फॉर्मूला कौन लगाएगा, इतने सारे रूट आएंगे, तो वो फालतू है, है ना। अगर आपको बोला पूछा जाए कि check whether three points are collinear और नॉट, आप एरिया वाला मेथड यूज कर लो, बेस्ट है। एरिया जीरो मतलब डिटर्मिनेंट जीरो, और अगर वो नहीं करना तो स्लोप वाला मेथड यूज कर लो, ए बी का स्लोप निकालो, बी सी का स्लोप निकालो और इक्वेट कर दो, या फिर ए बी का स्लोप निकालो, ए सी का स्लोप निकाल लो और इक्वेट कर दो। तो किसी भी दो का स्लोप निकाल के इक्वेट कर दो, ये भी बेस्ट मेथड है, ठीक है। तो इन दो में से कोई भी एक मेथड आप यूज कर लेना, इसके अलावा कोई मेथड यूज मत करना, वो सब लेंदी पड़ेगा आपको। बेस्ट मेथड तो एरिया वाला ही है, एरिया जीरो कर दो, that's it, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इक्वेशन ऑफ straight line. तो इक्वेशन ऑफ straight line एक बार रिवाइज कर लेते हैं, काफी सारे इसमें डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स होते हैं। तो पहला है पॉइंट और स्लोप फॉर्म। अगर आपको पॉइंट गिवन है और स्लोप गिवन है तो कैसे लिखते हैं, y minus y one equal to slope into x minus x one, है ना। This is the equation of straight line. Point given है एक्स वन वाई वन और स्लोप गिवन है। अच्छा, टू पॉइंट फॉर्म में अगर दो पॉइंट गिवन है तो, अगर दो पॉइंट गिवन है तो स्लोप आपको निकालना पड़ेगा, y minus y one equal to slope. अब स्लोप आपको निकालना पड़ेगा ना, delta y by delta x, तो delta y by delta x निकाल लो और यहां पे आ जाएगा x माइनस एक्स वन। तो ये आपका टू पॉइंट फॉर्म आ गया, सिंपल। स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म, तो स्लोप गिवन है और इंटरसेप्ट गिवन है, तो y equal to m x plus c. यहां पे जो c होता है that is y intercept, तो आपको स्लोप गिवन होना चाहिए और कौन सा इंटरसेप्ट गिवन होना चाहिए, y intercept, ना कि x intercept, ठीक है। तो c is y intercept. अच्छा, इंटरसेप्ट फॉर्म में, इंटरसेप्ट फॉर्म में x by a plus y by b equal to one. यहां पे a और b क्या है, यहां पे a is the x intercept and b is the y intercept, तो x upon x intercept, y upon y intercept equal to one. Determinant form, determinant form भी सिंपल है, x y one, basically आपको एरिया जीरो करना है, है ना। दो पॉइंट आपको गिवन है, x one y one, x two y two, तीसरा पॉइंट आप ले लो जनरल पॉइंट एक्स वाई। अब ये तीनों पॉइंट कोलिनियर होंगे, तीनों पॉइंट कोलिनियर होंगे तो आप एरिया जीरो कर दो, उसी को बोलते हैं डिटर्मिनेंट फॉर्म।
है ना, x two y two one, तो ये इक्वल टू जीरो। तो ये डिटर्मिनेंट फॉर्म आ गया। ये चमका कि नहीं? दो पॉइंट आपको गिवन होंगे। Determinant form is basically substitute of two point form. तो दो पॉइंट आपको गिवन है, x one y one x two y two, और एक आप ले लो जनरल पॉइंट, ये तीनों पॉइंट एक ही लाइन पर लाई कर रहे हैं, तो एरिया जीरो, ये डिटर्मिनेंट फॉर्म आ गया, ठीक है। फिर नॉर्मल और परपेंडिकुलर फॉर्म में काफी लोगों को दिक्कत आती है, तो ये मैं आपको समझा देता हूं। नॉर्मल परपेंडिकुलर फॉर्म में बेसिकली इक्वेशन ये होती है, x cos phi plus y sine phi, this is equal to P. यहां पे फाई क्या है और पी क्या है तो उसको समझो, ठीक है। फाई क्या है और पी क्या है, तो बेसिकली मान लो डायग्राम देखो ऐसा है, लेट से फॉर एग्जांपल ये x axis y axis, let say ये आपकी straight line है, है ना, this is straight line L. और अगर ये straight line एल है तो आपको क्या करना है, ओरिजिन से परपेंडिकुलर ड्रॉप करना है। ओरिजिन से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, ये ओरिजिन है, तो ओरिजिन से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो है पी। ये पी क्या है? ये पी है perpendicular distance from origin. P is the perpendicular distance from origin. तो पी का वैल्यू हमेशा पॉजिटिव ही होगा, पी कभी नेगेटिव नहीं हो सकता क्योंकि वो डिस्टेंस है। तो P is the perpendicular distance from origin. और ये फाई क्या है? तो phi is basically this angle, angle of the perpendicular with positive x axis. ये परपेंडिकुलर जितना एंगल बना रहा है ना positive direction of x axis के साथ, दैट एंगल इज फाई। और इस एंगल को हम क्या बोलते हैं, जो लाइन बना रहा है, है ना, line is making some angle with positive direction, तो इसको हम बोलते हैं थीटा। और रिलेशन क्या आएगा, देखो ये sum of the interior angles ये होता है ना, फाइव प्लस नाइनटी, इसका वैल्यू थीटा आएगा, है ना, क्योंकि ये एक्सटीरियर एंगल है। तो exterior angle of the triangle is equal to sum of the interior opposite angles. ये बचपन में आपने पढ़ा होगा, या फिर आप एंगल सम प्रॉपर्टी भी लगा सकते हो। ये वाला जो एंगल है 180 माइनस थीटा होगा, ये 180 minus theta plus 90 plus phi equal to zero करो, यही आ रहा होगा आपका। तो ये रिलेशन ध्यान रखना, यहाँ पे थीटा आपको देंगे, फाई नहीं देंगे, जानबूझ के ये सब चालाकियां करेंगे तो आप बच जाना इससे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि थीटा गिवन था और आपने यहाँ पे थीटा का वैल्यू पुट कर दिया। थीटा अलग है, फाई अलग है। फाई क्या है? Phi is the angle that perpendicular is making with. बहुत बार क्या करेंगे, स्लोप ही दे देंगे आपको। लेट से स्लोप दे दिया लाइन का माइनस वन, अगर स्लोप माइनस वन है मतलब ये थीटा का वैल्यू 135 डिग्री आएगा, क्योंकि tan 135 तभी तो माइनस वन आता है, तो ये 135 डिग्री है। अब उसमें 135 में से 90 माइनस करना पड़ेगा ना, ये 90 इधर जाएगा तब जाके फाई आएगा, और जो भी आपका फाई का वैल्यू आएगा वो आप सब्सटीट्यूट करोगे इस इक्वेशन में। तो बस इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि पी और फाई है क्या। चमक गया ना, तो phi is the angle which perpendicular is making with positive x axis, और रिलेशन ये है, मतलब अगर फाई गिवन है तो थीटा निकाल सकते हो, थीटा गिवन है तो फाई निकाल सकते हो, और थीटा गिवन है तो स्लोप भी निकाल सकते हो। तो जनरली वो आपको स्लोप देंगे, तो स्लोप से थीटा आएगा, थीटा से फाई आएगा, फाई को पुट करके आंसर आएगा। <laughs> ठीक है, तो ये पूरी कहानी है, मतलब चमक गया होगा। Angle between two straight lines.
Angle between two straight lines का फॉर्मूला भी अगेन मतलब सिंपल है, बट इसमें मॉड है। अगेन उल्टे क्वेश्चन आएंगे, आपको थीटा दे देंगे, आपको ये बता देंगे कि angle between two straight lines कितना है, और फिर बोलेंगे कि किसी एक, जैसे m1 आपको दे देंगे, m2 पूछ लेंगे। Okay, so theta will be given, one of the slope will be given, और दूसरा स्लोप आपसे पूछेंगे, तो कितने आंसर आएंगे? दो आंसर आएंगे, क्योंकि मॉड हटेगा तो प्लस माइनस आएगा ना। Let's say for example आपको क्वेश्चन में दे दिया कि भाई थीटा का वैल्यू है पाई बाई फोर, आपको m1 का वैल्यू दे दिया टू, आपको m2 निकालना है, तो दो वैल्यू आएगी ना। यहाँ पे टेन पाई बाई फोर तो वन आएगा, लेकिन यहाँ पे मॉड है तो two minus M two upon one plus two M two. अब ये मॉड को हटाओगे तो प्लस माइनस आएगा ना, मॉड को हटाओ और प्लस माइनस लगाओ, तो m2 की कितनी वैल्यू आएगी? m2 की दो वैल्यू आएगी। तो यहां पे ध्यान रखना, स्पेशली जो प्लस लेने से आ रहा होगा ना वो ऑप्शन में आपको देंगे नहीं। तो <laughs> आपको jee main वाले कैसे फंसाएंगे, आप यहाँ पे प्लस लेके सॉल्व करो, जो भी आपका आंसर आ रहा होगा वो ऑप्शन में होगा ही नहीं, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे प्लस लेके सॉल्व करेंगे, उनका एक आंसर आ रहा होगा और फिर ऑप्शन में ढूंढेंगे और वो बोलेंगे सर ये हमारा कुछ आ रहा था बट वो ऑप्शन में तो था ही नहीं, मतलब हमने कुछ, मैंने तीन बार कैलकुलेशन चेक किया एग्जाम में सर, तीन तीन बार मैंने टाइम वेस्ट किया और फिर भी मेरा एक आंसर आ रहा था वो ऑप्शन में था ही नहीं। फिर मैं बोलूंगा माइनस लेके सॉल्व किया क्या? बोलेगा नहीं सर ये तो भूल गए। <laughs> तो बस माइनस वाला जो होगा ना वही ऑप्शन में आपको देंगे, प्लस वाला ऑप्शन में होगा ही नहीं, आप ढूंढते रह जाओगे। <laughs> ठीक है, तो ये स्पेशली ये चालाकी jee main वाले करेंगे और इसमें मतलब बच जाना, इससे बच जाना, <laughs> इसी में आपको फंसाएंगे। ठीक है, अब बात करते हैं पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट, कौन कौन से पांच है, है ना, ये चार और एक है एक्स सेंटर। तो ये पांचों पॉइंट के बारे में आपको एकदम खतरनाक तरीके से सब कुछ पता होना चाहिए, है ना। सबसे पहला पॉइंट है सेंट्रॉइड। अच्छा पहले आप ये बता सकते हो कि centroid is the point of intersection of, centroid is the point of intersection of medians, yes और no? Centroid is the point of intersection of medians. In centre, in centre किसका होता है? इन सेंटर किसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होता है, जल्दी से बता दो। In centre is the point of intersection of interior angle bisectors, ठीक है, इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर्स। फिर orthocentre, orthocentre is the point of intersection of altitudes, altitudes का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होता है, ठीक है, that is orthocentre. और circumcentre is the point of intersection of perpendicular bisectors of sides, ठीक है, perpendicular bisectors of sides, perpendicular bisectors of sides का ऑर्थो, ये सॉरी सरकमसेंटर, ठीक है। यस, ये क्लियर है क्या? तो ये डेफिनेशंस आपको पता होनी चाहिए। अब निकालेंगे कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको सेंट्रॉइड निकालना है तो सेंट्रॉइड निकालना सबसे आसान है, एवरेज ले लो बस। अगर आपको ये तीनों के तीनों वर्टेक्स गिवन है तो और ये सरकम सेंटर कैसे निकालते हैं? सरकम सेंटर निकालने के लिए average x one x two x three divided by three, ठीक है। तो ये सिंपल सा फॉर्मूला है, इसको डायरेक्टली यूज करके सेंट्रॉइड निकालना सबसे आसान है। उसके बाद सरकम सेंटर कैसे निकालते हैं?
सरकम सेंटर के लिए क्या करना पड़ेगा? सरकम सेंटर मतलब एक सरकम सर्कल भी आ रहा होगा ना, एक सर्कल ऐसा आ रहा होगा जो कि इस ट्राइंगल को इंस्क्राइब करेगा। तो यहाँ पे मान लो कहीं पे सेंटर है, इसको आप अज्यूम कर लो एच कॉमा के। तो आप सिंपल क्या करोगे, ये रेडियस है, ये वाली डिस्टेंस भी रेडियस है और ये वाली डिस्टेंस भी रेडियस है। तो अगर मैं इस पॉइंट को पॉइंट पी बोलूंगा तो P A will be equal to P B will be equal to P C. तो इन तीनों का वैल्यू बराबर होगा ना। तो एक इक्वेशन आपके पास यहां से आ जाएगी, P A equal to P B ले लो आप, है ना, और दूसरी इक्वेशन आप ले लो P B equal to P C. तो ये दो इक्वेशन और दो वेरिएबल एच और के, दो इक्वेशन दो वेरिएबल। इसको आप स्क्वायर भी कर सकते हो ताकि रूट हट जाए। अब आप डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के एक इक्वेशन ये है, एक इक्वेशन ये है, दो इक्वेशन और दो वेरिएबल एच और के। यहां से एच और के का वैल्यू आ जाएगा, और एच और के का वैल्यू आ गया तो वही आपका सरकम सेंटर है, ठीक है, यही तो आपका सरकम सेंटर है। तो सिंपल हो जाएगा ना। तो इसमें आपको ये यूज करना होता है, बेसिक मेथड समझ लो, कैलकुलेशन में हम अभी नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो बेसिक मेथड क्लियर है क्या? आपको बस रेडियस रेडियस को इक्वेट करना है, P A equal to P B कर दो और P B equal to P C कर दो, स्क्वायर करके इक्वेट कर दो, you will get the value of H and K. तो मेथड क्लियर, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, इन सेंटर के लिए फॉर्मूला है। यहाँ पे एबीसी क्या है? एबीसी आर द साइड्स. जैसे ए के ऑपोजिट वाली जो साइड है उसकी लेंथ है ए, ये बी वर्टेक्स के ऑपोजिट वाली जो साइड है उसकी लेंथ है बी, और जो सी के ऑपोजिट है उसकी लेंथ है सी, ठीक है। तो ABC are the length of the sides. ये जो स्मॉल एबीसी आपको दिख रहा है, those are the length of the sides. और x one, x two, x three are the x coordinates of all the three points, y one, y two, y three are the y coordinates. तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। और अगर ये फॉर्मूला याद हो गया ना तो आपको एक्स सेंटर भी याद हो जाएगा। पहले आप इसको देख लो, एक्स सेंटर्स। एक्स सेंटर्स मतलब जो बाहर सर्कल बनता है, यहाँ पे एक सर्कल बनेगा बाहर, ट्राइंगल के बाहर, ठीक है, यहाँ पे एक सर्कल बनेगा, यहाँ पे एक सर्कल बनेगा, और ट्राइंगल के अंदर भी एक सर्कल बनेगा। तो ट्राइंगल के अंदर जो सर्कल बनता है उसी को हम बोलते हैं इन सर्कल। तो ये इन सर्कल है और बाहर जो सर्कल्स है वो एक्स सेंटर्स है, तो एक्स सर्कल्स है, और एक्स सर्कल्स का जो सेंटर है उसको बोलते हैं एक्स सेंटर। तो एक्स सेंटर में बेसिक फॉर्मूला ये है, है ना, वैसे ये आएगा नहीं बट फिर भी आप एक बार देख लो। यहाँ पे ए को रिप्लेस कर दो माइनस ए के साथ, ए की जगह माइनस ए, यहाँ पे बी की जगह माइनस बी, और यहाँ पे सी की जगह माइनस सी। तो अगर आपको ये फॉर्मूला याद है, इसका मतलब तीन और फॉर्मूलाज भी याद हो गए ना। सिंपल आप क्या करो, ए को रिप्लेस कर दो माइनस ए के साथ, इधर भी और इधर भी, फिर बी को रिप्लेस कर दो माइनस बी के साथ, और फिर सी को रिप्लेस कर दो माइनस सी के साथ। तो ये तीनों भी आ गए ना, एक्स सेंटर वन टू थ्री, वो तीनों भी आप निकाल सकते हो अगर पूछा जाएगा तो। वैसे इसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम है, ठीक है। अच्छा, इसको देख लो, ऑर्थो सेंटर। ऑर्थो सेंटर कैसे निकालेंगे? तो ऑर्थो सेंटर होता है point of intersection of altitudes. तो कोई भी दो ऑल्टीट्यूड की इक्वेशन लिख लो आप, जैसे यहां से एक ऑल्टीट्यूड बना लो और एक ऑल्टीट्यूड यहां से बना लो, तो कोई भी दो ऑल्टीट्यूड की इक्वेशन लिख के उसको सॉल्व कर लेंगे तो ये पॉइंट आ जाएगा। अब ये ऑल्टीट्यूड की इक्वेशन लिखेंगे कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल ये एडी है और ये लेट से बीई है, तो इसकी इक्वेशन कैसे लिखेंगे? देखो आपको बीसी का स्लोप पता चल जाएगा, you can find out the slope of BC. अगर बीसी का स्लोप आ गया तो एडी का स्लोप भी आ जाएगा ना, क्योंकि दोनों परपेंडिकुलर है। तो M one M two minus one, इसका स्लोप आ जाएगा टू पॉइंट फॉर्म है ना, यहां से आ जाएगा ना x three minus x two और y three minus y two, y three minus y two upon x three minus x two. तो इसका स्लोप आ गया तो इसका स्लोप आ गया, इसका स्लोप आ गया तो पॉइंट आपको पता ही है ए। तो यूज पॉइंट स्लोप फॉर्म, तो ऑल्टीट्यूड की इक्वेशन आ गई। सिमिलरली दूसरे ऑल्टीट्यूड की इक्वेशन आ गई, दोनों को सॉल्व कर लेंगे तो point of intersection will be orthocentre. तो कोई भी दो ऑल्टीट्यूड लिख के उसको सॉल्व कर लो, है ना। Write the equation of any two altitudes and solve them, you will get orthocentre. तो ये सारी चीजें क्लियर है क्या? देखो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। इसमें अगर सेंट्रॉइड निकालना है तो एवरेज, उसके बाद अगर आपको सरकम सेंटर निकालना है तो P A equal to P B equal to P C, ये मेथड यूज करना पड़ेगा, है ना। अगर आपको इन सेंटर निकालना है तो ये फॉर्मूला है, इन सेंटर का फॉर्मूला है, सेंट्रॉइड का फॉर्मूला है, इसके लिए मेथड है और इसके लिए भी मेथड है। मेथड क्या है? मेथड ये है कि कोई भी दो ऑल्टीट्यूड की इक्वेशन लिख लो और सॉल्व कर लो तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा वैसे इस तरह के क्वेश्चंस अगेन मतलब रिलेटिवली थोड़े कम है, स्पेशली क्वेश्चन आता है स्पेशल केसेस से। स्पेशल केस क्या क्या है? देखो special case is very very important. अगर कोई क्वेश्चन, ये लाइन को आप ध्यान से सुनना, अगर कोई question ortho centre, circum centre, ये जितने भी सेंटर्स है उसका आता है तो आप सबसे पहले चेक कर लेना कि कहीं आपका ट्राइंगल राइट एंगल ट्राइंगल तो नहीं, कहीं आपका ट्राइंगल इक्विलेटरल तो नहीं। तो हमेशा चेक कर लेना, या तो राइट एंगल या इक्विलेटरल आ रहा होगा। 99% केसेस में, 1% को हटा दो बस आप, 99% केसेस में वही वाले क्वेश्चन आएंगे जिसमें राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा होगा या इक्विलेटरल ट्राइंगल बन रहा होगा। बहुत खराब किस्मत है आपकी। <laughs> अब आपकी किस्मत पे भी डिपेंड करता है कि आपकी किस्मत 1% में है तो फिर इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं लेंदी वाले, समझ रहे हो। अदरवाइज 99% चांसेस है। तो राइट एंगल ट्राइंगल में बता दो आप, अगर राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है, है ना, तो यहां पे ऑर्थो सेंटर होता है, है ना, दिस इज ऑर्थो सेंटर। यहां पे जो मिड पॉइंट ऑफ हाइपोटेन्यूस है, जो 90 डिग्री वर्टेक्स है, वो ऑर्थो सेंटर होता है, वही वही ऑर्थो सेंटर है। ये सरकम सेंटर है, जो मिड पॉइंट ऑफ हाइपोटेन्यूस है वो सरकम सेंटर है। और इसके, है ना, सरकम सेंटर को एक्चुअली ओ बोल दो आप, तो ये ओ हो गया सरकम सेंटर, ये ऑर्थो सेंटर, और टू इस टू वन के रेशियो में यहां पे कहीं पे आ रहा होगा सेंट्रॉइड। ये टू इस टू वन के रेशियो में डिवाइड करेगा तो बीच में कहीं ना कहीं आएगा सेंट्रॉइड, ठीक है। तो राइट एंगल ट्रायंगल में स्पेशल केस है, ध्यान रखो, जो 90 डिग्री वाला वर्टेक्स है वो ऑर्थो सेंटर है, ये सरकम सेंटर है, मिड पॉइंट ऑफ हाइपोटेन्यूस, और टू इस टू वन के रेशियो में डिवाइड कर दोगे तो यहां पे सेंट्रॉइड आएगा, ठीक है। तो राइट एंगल ट्रायंगल में तो ये है। इक्विलेटरल ट्रायंगल में सारे पॉइंट कोइंसाइड करेंगे, ओके, चाहे यही सरकम सेंटर है, यही ऑर्थो सेंटर भी है, यही सरकम सेंटर है और यही इन सेंटर भी है। तो इक्विलेटरल ट्राइंगल के केस में सारे सेंटर्स कोइंसाइड करेंगे। तो अगर आपको पूछा जाए कि भाई find out the ortho centre, but आपने देख लिया कि भाई ट्राइंगल तो इक्विलेटरल है, तो सेंट्रॉइड निकाल दो यार। Basically they are asking centroid, और सेंट्रॉइड निकालना सबसे आसान है, एवरेज कर दो, ठीक है। तो चेक कर लेना कि कहीं इक्विलेटरल तो नहीं, कहीं राइट एंगल ट्राइंगल तो नहीं, इसी में फंसाएँगे। इसी में काफी सारे लोग लेंदी मेथड से करेंगे और आपको दिख जाएगा कि हाँ यार राइट एंगल ट्राइंगल है, तो 90 डिग्री वाला वर्टेक्स ही आंसर है, <laughs> है ना। तो इस तरह से थोड़ा स्मार्टली अपने को करना पड़ेगा। अच्छा बाय द वे ये वाली जो प्रॉपर्टी है वो किसी भी ट्राइंगल के लिए वैलिड है। अगर कोई भी आप ट्राइंगल ले लोगे ना, तो फॉर एनी ट्राइंगल ये जो, ये जो तीन पॉइंट है वो हमेशा कोलिनियर ही होंगे, वो तीनों एक ही लाइन पे लाई करेंगे, एच जी और O. Ortho centre, circum centre, centroid will always be collinear for any triangle. दुनिया चाहे राइट एंगल हो चाहे राइट एंगल ना हो, कोई भी ट्राइंगल हो, दुनिया का कोई भी ट्राइंगल में ये तीनों कोलिनियर होते हैं और इसका रेशियो टू is to one ही होता है हमेशा। तो ये आप डायरेक्टली याद कर सकते हो, this thing is valid for any triangle. Okay, किसी भी ट्राइंगल के लिए वैलिड है। याद यहां से कर लो बट अप्लाई कर दो किसी भी ट्राइंगल में। ओके, तो कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं कि आपको इनमें से कोई भी दो पॉइंट दे देंगे और तीसरा पॉइंट आपसे पूछ लेंगे। अभी रिसेंटली 2021 में ऐसे क्वेश्चन थे भी, है ना। आपको ये पॉइंट दे देंगे, सेंट्रॉइड दे देंगे, ये दे देंगे और ये पूछ लेंगे। तो आपको ये पता होना चाहिए कि this property is valid for any triangle, किसी भी ट्राइंगल में आप ये लगा सकते हो बिंदास, ठीक है। यस, तो बस यही सारे पॉइंट्स हैं for any triangle. H G O are collinear and centroid will divide in two is to one ratio, ठीक है। और आइसोसेलेस ट्राइंगल के लिए, स्पेशली आइसोसेलेस ट्राइंगल के लिए, एनी ट्राइंगल के लिए तो ये प्रॉपर्टी है, और अगर आइसोसेलेस ट्राइंगल है तो उसके लिए चारों पॉइंट कोलिनियर होते हैं, एच जी ओ और आई, ये चारों के चारों पॉइंट कोलिनियर होते हैं if it is isosceles triangle. तो देखो किसी भी ट्राइंगल में तीन कोलिनियर तो होते ही है, आइसोसेलेस में एक एक्स्ट्रा आ गया। एक्स्ट्रा क्या आ गया कि भाई आइसोसेलेस नाम है ना, आई से स्टार्ट हो रहा है तो उसमें आई भी आ जाएगा, इन सेंटर भी आ जाएगा, मतलब बेसिकली। तो ऐसे याद कर लो, है ना। ये किसी भी ट्राइंगल के लिए तो वैलिड है ही। आइसोसेलेस ट्राइंगल में जो चौथा पॉइंट है वो भी कोलिनियर में आ जाएगा, तो चारों ही एक लाइन पे लाई करेंगे, ठीक है। तो बस ये प्रॉपर्टीज है सिंपल सिंपल। अब और आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर। यहां तक किसी को कोई डाउट है ना? हाँ, इन सेंटर में एच जी ओ तो होगा ही, आई भी आ जाएगा बस, <laughs> ठीक है, एच जी ओ और आई, फाइन, तो ये सब कुछ आ जाएगा। यस, सबसे अच्छा मैथ्स आप पढ़ाते हैं, बेस्ट, बेस्ट मैथ्स टीचर। अरे क्या बात है, इतनी तारीफ करोगे सुबह सुबह मिल रहे हैं। चलो बढ़िया है, सुबह सुबह तारीफें कर रहे हो <laughs> और क्या चाहिए लाइफ में। हाँ, तो नेक्स्ट जो फॉर्मूला है वो है परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अगेन फॉर्मूला में मॉड है, तो जो जो फॉर्मूला में मॉड है उसमें उल्टे सवाल ही आएंगे। आपको परपेंडिकुलर डिस्टेंस दे देंगे, आपको बोलेंगे एक ऐसा पॉइंट है जिसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस इतना है, तो this will be given, let's say perpendicular distance given है टेन, और यहाँ पे मॉड ऑफ, तो जैसे ही आप मॉड को हटाओगे तो प्लस माइनस आएगा, तो ये मॉड को हटा दो और इधर प्लस माइनस लगा दो, तो उल्टे क्वेश्चन आने के चांसेस है, है ना। तो ये फॉर्मूला सिंपल है, बट ये गलती नहीं करनी है आपको, ये गलती नहीं करनी है, स्पेशली जो माइनस लेने से जो आंसर आ रहा होगा ना वही ऑप्शन में होगा, आप देख लेना, है ना। तो मॉड इसमें भी distance between two parallel lines, तो distance between two parallel lines क्या होता है, C one minus C two upon under root of A square plus B. इस, इसमें भी under root of A square plus B square, इसमें भी वही है, तो नीचे वाला तो सेम है, ऊपर बस अगर दो पैरेलल लाइन है तो कॉन्स्टेंट्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, C one minus C two, दोनों लाइन पैरेलल है तो उनके बीच का डिस्टेंस भी आ जाएगा। तो दो फॉर्मूलाज है सिंपल सिंपल, इनको याद करना है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पैरामेट्रिक इक्वेशन के बारे में। देखो पैरामेट्रिक इक्वेशन में अगेन काफी लोगों को दिक्कत आती है, तो मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूं। पैरामेट्रिक में ये सबसे पहले तो आप ये समझो कि कब लगाना है, क्योंकि आधे लोगों को तो यही समझ नहीं आता कि सर क्वेश्चन किसका था, मैं तो यही नहीं पता चला। तो क्वेश्चन पैरामेट्रिक का है या नहीं वो कैसे पता चलेगा? वो ऐसे पता चलेगा, देखो पैरामेट्रिक इक्वेशन कब लगाना है, तो बस एक ही सिंपल सा केस है, अगर ये केस जनरेट हो रहा है तभी लगाना है, अदरवाइज इसके बारे में सोचना भी नहीं है। तो पैरामेट्रिक इक्वेशन कब लगाना है, अगर एक straight line है, straight line के ऊपर मान लो आपको एक पॉइंट गिवन है, ये this point is given, और ये straight line का स्लोप भी गिवन है, है ना, this is also given. तो straight line के ऊपर एक पॉइंट गिवन है, straight line का स्लोप गिवन है, और आपको एक और पॉइंट निकालना है इसी straight line के ऊपर जो कि एक फिक्स डिस्टेंस पे है, ये डिस्टेंस भी आपको गिवन है आर, ठीक है। आपको ये वाला जो पॉइंट है बी, इसके कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। तो अगर इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाए, एक पॉइंट गिवन है, स्लोप गिवन है, एक और पॉइंट आपको निकालना है जो कि एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे है, उस पहले वाले पॉइंट से, पहले वाले पॉइंट से कुछ आर डिस्टेंस पे है, आपको दूसरा पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं, then you will use parametric equation. तो ये क्लियर हो गया कि कब लगाना है। ये तभी लगाना है जब आपको एक दूसरा पॉइंट निकालना होगा जो कि एक फिक्स डिस्टेंस पे है। ये फिक्स डिस्टेंस ऊपर की तरफ भी हो सकता है और फिक्स डिस्टेंस नीचे की तरफ भी हो सकता है। मान लो यहां पे आपको एक पॉइंट निकालना है, है ना, तो ये डिस्टेंस नीचे की तरफ है, अगर नीचे की तरफ है तो आप माइनस ले लोगे, ऊपर की तरफ है तो आप प्लस ले लोगे, है ना, तो ऊपर की तरफ तो प्लस, नीचे की तरफ तो माइनस। अच्छा, और कैसे निकालना है, तो कैसे निकालने के लिए ये इक्वेशन है, इसको यूज कर लो, ठीक है, इसको यूज कर लो डायरेक्टली। तो कैसे लगाना है पैरामेट्रिक इक्वेशन, तो बस यहाँ पे x one y one put कर दो वैल्यूज। आपको स्लोप पता है, स्लोप पता है मतलब टेन थीटा पता है, ये गिवन है ना, तो टेन थीटा गिवन है, अगर tan थीटा गिवन है, है ना, जैसे इसमें एक क्वेश्चन ही ले लो, चलो फॉर एग्जांपल मान लो ये एक straight line है और ये जो straight line है इसका स्लोप है लेट से माइनस टू, ठीक है, और एक पॉइंट है which is one comma two ले लो, और एक और पॉइंट निकालना है जो कि फोर यूनिट के डिस्टेंस पे है, ठीक है। तो ये वाला जो पॉइंट है इसको बी बोल देते हैं, इसके कोऑर्डिनेट्स आप निकालो, है ना, इसके कोऑर्डिनेट्स निकालो, नीचे वाले के भी निकाल लो, खैर ओके, नीचे भी एक पॉइंट होगा यहाँ पे अगेन सेम डिस्टेंस पे, तो इसके कोऑर्डिनेट्स भी निकालो। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको स्लोप गिवन है, स्लोप गिवन है मतलब tan थीटा गिवन है और tan थीटा नेगेटिव है। अब देखो एक बात यहाँ पे आपको समझनी पड़ेगी, अगर स्लोप नेगेटिव है मतलब सेकंड क्वाड्रेंट होगा, अगर स्लोप पॉजिटिव है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा। भाई दो ही पॉसिबिलिटी है, theta will be either in the first quadrant और in the second quadrant. Third और फोर्थ में तो कभी होता ही नहीं है, थर्ड और फोर्थ में तो कभी होता ही नहीं है। थीटा is either, क्योंकि जीरो से पाई के बीच में ही होता है, आपको पता है थीटा क्या है, theta is always between zero and pi. तो या तो फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा या सेकंड होगा। अगर फर्स्ट होगा तो उसमें तो ऑल पॉजिटिव होते हैं, तो ये यहाँ पे तो नेगेटिव है ना, tan थीटा नेगेटिव है, tan थीटा नेगेटिव कौन से क्वाड्रेंट में होता है, सेकंड, फर्स्ट में थोड़ी ना होता है। तो आपका क्वाड्रेंट कौन सा है, क्वाड्रेंट है सेकंड। अगर क्वाड्रेंट सेकंड है तो आप यहाँ पे लिख दो कॉस थीटा साइन थीटा का वैल्यू क्या क्या आएगा। सिंस ये सेकंड क्वाड्रेंट है तो साइन थीटा पॉजिटिव आएगा, कॉस थीटा नेगेटिव आएगा। देखो ये जो प्लस माइनस की कहानी होती है ना, वो चेक करता है क्वाड्रेंट से, और फिर मैग्नीट्यूड निकाल लो ट्राइंगल बना के, तो अलग अलग डील किया करो, मैग्नीट्यूड अलग से और साइन अलग से। ये कौन सा quadrant, tan theta negative second quadrant, second quadrant में ये नेगेटिव ये पॉजिटिव। अब मैग्नीट्यूड कैसे आएगा, तो वो ट्राइंगल बना के निकाल लो। तो मैग्नीट्यूड के लिए आपको पता है कि tan थीटा का वैल्यू टू है, तो ये टू है, ये वन है, ये रूट फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो कॉस थीटा बेसिकली आ गया वन बाई रूट फाइव और साइन थीटा आ गया two by root five, yes, opposite upon hypotenuse. तो ये आ गई वैल्यूज, और अगर वैल्यूज आ गई तो आप इसमें पुट कर दो x minus x one, okay. तो एक्स वन का वैल्यू ये है one, x minus x one, y minus y one, नीचे क्या आएगा कॉस थीटा, तो कॉस थीटा का वैल्यू कितना है minus one by root five, इसका वैल्यू कितना है टू बाई रूट फाइव, और यहाँ पे क्या आएगा प्लस माइनस फोर। तो बस यहाँ से एक्स और वाई निकाल लो, एक बार आप ले लो प्लस फोर और एक बार आप ले लो माइनस फोर, एक बार ऊपर वाला पॉइंट आ जाएगा, एक बार नीचे वाला पॉइंट आ जाएगा। क्लियर है क्या? बस ये वाला कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए कि भाई या तो फर्स्ट में होगा या सेकंड में होगा। तो हमेशा ध्यान रखना tan थीटा नेगेटिव है तो सेकंड क्वाड्रेंट, और अगर tan थीटा पॉजिटिव है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट, या तो फर्स्ट होगा या सेकंड होगा, थर्ड और फोर्थ कभी होता ही नहीं है, ठीक है। एकदम क्लियर, ये सारी चीजें एकदम क्लियर है क्या? आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं position of a point with respect to straight line. ये सिंपल है, है ना। आप क्या करो, दोनों को इसमें पुट कर दो, और अगर सेम साइन आया तो सेम साइड, और ऑपोजिट साइन आया तो ऑपोजिट साइड। तो आप दोनों पॉइंट को इसमें पुट करो, है ना, दोनों को पुट करेंगे तो कितना आएगा, minus four into four minus eight, ठीक है। तो ये है नाइन माइनस सिक्स, ये नेगेटिव आ रहा है, देखो इसका साइन आपको खाली पता करना है। तो फर्स्ट पॉइंट को इसमें पुट कर लो, सब कुछ एक तरफ ले जाओ, और सेकंड पॉइंट को इसमें पुट करो। तो सेकंड पॉइंट को पुट करेंगे तो we are getting something like this, ठीक है, माइनस एट। अब ये क्या आएगा, ये आ रहा है, ये पॉजिटिव आएगा ना ultimately, okay, this will be positive. तो साइन ऑपोजिट आ रहा है, एक एक पॉजिटिव एक negative, opposite sign, opposite sign है तो ऑपोजिट साइड लाई करेंगे, ठीक है। दोनों के दोनों जो पॉइंट है वो ऑपोजिट साइड लाई करेंगे। ये क्लियर है क्या सबको? यस और नो? ये सबको क्लियर है क्या? यस आई थिंक, एक सेकेंड चैट, हाँ अभी आ रहा है। तो ऑपोजिट साइड लाई करेंगे, ठीक है, सिंपल। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कॉन्करेंसी ऑफ थ्री लाइंस। तीन लाइन कॉन्करेंट का क्या मतलब है? अगर तीन लाइन आपको गिवन है कि तीनों लाइन कॉन्करेंट है तो इसका मतलब they are passing through the same point, है ना, they are having the same point of intersection, तीनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कॉमन है, सेम है, ठीक है। तो कॉन्करेंट लाइन का क्या मतलब है, ये क्लियर है क्या? कॉन्करेंट मतलब all three lines are having a single point of intersection, इसी को कॉन्करेंट बोलते हैं। कॉन्करेंट की कंडीशन क्या है कि डिटर्मिनेंट जीरो, लेकिन इसका उल्टा सही नहीं है, है ना। इसमें आप ध्यान से समझो, अगर आपको तीन straight line गिवन है और बोला है कि भाई थ्री लाइंस आर कॉन्करेंट तो डिटर्मिनेंट जीरो होगा, लेकिन अगर डिटर्मिनेंट जीरो है तो क्या तीनों लाइन कॉन्करेंट होगी? इसका जो रिवर्स है, if the determinant is equal to zero then three lines are concurrent, ऐसा जरूरी नहीं है। या तो तीन लाइन कॉन्करेंट होगी या तीनों लाइन पैरेलल भी हो सकती है। मतलब अल्टीमेटली आप ये सोचो ना कि अगर तीनों लाइन पैरेलल है तो भी तो डिटर्मिनेंट जीरो होगा। क्यों? एक एग्जांपल ले लो, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैं तीन लाइन लिख देता हूं यहाँ पे, x plus y plus two equal to zero, एक आप ले लो x plus y plus four equal to zero, और एक आप ले लो x plus y plus twenty two equal to zero. ये तीनों लाइन पैरेलल है क्या? ये तीनों लाइन पैरेलल है तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना आएगा, one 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 one, और यहाँ पे टू फोर ट्वेंटी टू, तो इसका वैल्यू जीरो ही आएगा ना, जीरो ही तो आएगा। क्यों? क्योंकि दो कॉलम सेम है, अगर दो कॉलम सेम है तो वैल्यू जीरो ही आएगा। If two columns are same value of the determinant will be zero. तो either the three straight lines will be parallel, या तो तीनों ही पैरेलल होगी आपस में या तीनों कॉन्करेंट होगी। तो हमेशा ध्यान रखना, if determinant is equal to zero either three lines will be parallel और कॉन्करेंट। बट अगर तीन लाइन कॉन्करेंट है तो डिटर्मिनेंट जीरो आएगा ही, बट अगर डिटर्मिनेंट जीरो है तो या तो ये होगा या ये होगा, ये दो में से कोई एक केस हो सकता है। इसके ऊपर बेहतरीन सवाल बनते हैं। देखो एक क्वेश्चन भी इनफैक्ट हम करेंगे यहाँ पे सॉल्व, है ना, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको तीन straight line गिवन है और आपको बोल रहा है कि ये जो तीनों straight line है वो कॉन्करेंट है। अगर कॉन्करेंट है तो डिटर्मिनेंट जीरो होगा, If three straight lines are concurrent then determinant will be zero. तो आप डिटर्मिनेंट जीरो कर दो और डिटर्मिनेंट जीरो करके यहां से p का वैल्यू निकालना फटाफट। तो p की दो वैल्यू आ रही होगी, है ना। आप डिटर्मिनेंट जीरो करो, इसको ओपन करके p की वैल्यूज निकालो। तो p की वैल्यूज निकालोगे तो p की दो वैल्यू आ रही होगी, वो दोनों वैल्यूज आप एक बार बता दो, है ना, फटाफट, है ना, एक बार फटाफट चलो जल्दी से। बैकग्राउंड नॉइज आ रहा है, हाँ वो थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन अभी चल रहा है <laughs> बाजू में, है ना, तो अब कोई नहीं, थोड़ा बहुत इग्नोर करो और क्या, फोकस करो। हाँ जी, तो ये हो गया क्या? इसमें देखो आपको p की वैल्यूज निकालनी है फटाफट। हाँ तो माइनस थर्टीन बाई टू और टू आ रही है, okay, minus thirteen by two और टू। लेकिन ये जो टू है ना, this will get rejected. क्यों? क्योंकि अगर p का वैल्यू टू है तो देखो आप p का वैल्यू टू पुट करो, p का वैल्यू टू पुट करोगे तो two x plus two y plus one equal to zero, है ना। यहाँ पे two x plus two y, यहाँ पे एक्स प्लस वाई, और यहाँ पे ये बन जाएगा four x plus four y ना। p का वैल्यू पुट करो टू, तो तीनों लाइन पैरेलल आ रही है, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन और वो फर्स्ट वाली लाइन, तीनों पैरेलल है। तो अगर p का वैल्यू टू ले लोगे तो क्या तीनों कॉन्करेंट है? तीनों कॉन्करेंट नहीं है, तीनों पैरेलल है। तो इसको रिजेक्ट करना पड़ेगा और इसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर आप p का वैल्यू माइनस थर्टीन बाई टू लोगे तो तीनों पैरेलल नहीं है। अगर तीनों पैरेलल नहीं है और फिर भी डिटर्मिनेंट जीरो आ रहा है, इसका मतलब क्या है? कॉन्करेंट है। तो फॉर आपको पूछा था number of values of p, इसमें मैक्सिमम लोग टू लगाएंगे, बट ये गलत है। इसका आंसर क्या है? P की एक ही वैल्यू आएगी। Okay, there is only one value of p, दो वैल्यू नहीं है। तो ये स्पेशली ध्यान रखना, लास्ट में आपको एक रिजेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि p का वैल्यू टू लोगे तो all three lines are parallel, they are not concurrent. चमका पैरेलल है, आप पुट करके देखो ना वापस, आपको दिख जाएगा, ठीक है <laughs> दिख जाएगा मेरे। तो ये गलती नहीं करनी है, है ना। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आएंगे, आपको फंसाएंगे और माइनस वन करा के जाएंगे। आप एक्सपेक्टेशन लेके जाओगे प्लस फोर की, मिलेगा क्या? तो छोटी छोटी बातें हैं, बट इन छोटी बातों की वजह से ही पांच हजार रैंक चली जाएगी <laughs> ठीक है, तो ये सीखना होता है कि गलती कहाँ नहीं करनी है, ठीक है। एक अच्छा टीचर आपको यही सिखा सकता है कि आपको क्या गलती नहीं करनी है <laughs> ठीक है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या करना है वो तो बात की बात है। चलो अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे family of straight lines. Family of straight lines का कॉन्सेप्ट भी सिंपल है। अगर बेसिकली आपको एक देखो, इसमें कॉन्सेप्ट ये होता है कि दो लाइन आपको गिवन है, ये L1 given है, L2 given है, ध्यान से समझ लो, कॉन्सेप्ट सिंपल है। अगर दो लाइन गिवन है और दोनों लाइन एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है, अब आपको एक तीसरी लाइन की इक्वेशन निकालनी है which is passing through the point of intersection of L1 L2। आपको एक तीसरी लाइन है जिसकी इक्वेशन निकालनी है which is passing through the point of intersection of L1 and L2। तो उस तीसरी लाइन को हम अज्यूम कर सकते हैं L1 plus lambda L2 equal to zero से।
और ये जो तीसरी लाइन है उसको निकालने के लिए लैम्डा का वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो लैम्डा का वैल्यू निकालने के लिए आपको कोई ना कोई कंडीशन, कोई ना कोई मैथमेटिकल कंडीशन क्वेश्चन में गिवन होगी, उसको यूज करके आप लैम्डा निकाल सकते हो। ठीक है, तो हमेशा ये ध्यान रखना, आपको बोलेंगे कि there is a line which is passing through the point of intersection of L1 and L2, तो तुरंत उस लाइन को आप अज्यूम कर लो L1 plus lambda L2। अगर इस तरह की लैंग्वेज आपको दिखेगी तो L1 plus lambda L2 assume कर लो, और जैसे ही आपने अज्यूम किया तो उसके बाद कंडीशन गिवन होगी तो आप निकाल सकते हो। लेकिन स्पेशली इसमें फेमस है उल्टे क्वेश्चंस, और उल्टे क्वेश्चन मतलब आपको फैमिली ऑफ स्ट्रेट लाइंस दे देंगे और फिर बोलेंगे कि ये पॉइंट बताओ, फाइंड आउट दिस पॉइंट, इसको बोलते हैं फिक्स पॉइंट। तो ये फिक्स पॉइंट निकालो, फिक्स पॉइंट मतलब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। एक फिक्स पॉइंट है जहां से सारी लाइंस पास कर रही है, all the lines are passing through this fix point. तो वो फिक्स पॉइंट बहुत बार पूछते हैं। इसका एक शॉर्टकट भी मैंने आपको सिखाया था। जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला क्वेश्चन है, इसको आप शॉर्टकट से करके दिखाओ। यहाँ पे a x plus b y plus c, ये आपको फैमिली ऑफ स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन गिवन है और आपको बोल रहा है कि A B C A P में है। अगर A B C A P में है तो क्या आएगा, two b equal to a plus c आएगा ना। आप सब कुछ एक तरफ ले जाओ, मतलब बेसिकली ये आ रहा है a minus two b plus c equal to zero, और दोनों को कंपेयर कर लो। तो कंपेयर करके ये डायरेक्टली शॉर्टकट मेथड है। तो कंपेयर करोगे तो x का वैल्यू कितना दिख रहा है, वन दिख रहा है सबको, और y की जगह माइनस टू पुट किया गया है तो y का वैल्यू माइनस टू, ये पॉइंट आ गया। तो डायरेक्टली आपका पॉइंट आ जाएगा, you can directly find out that fix point. सीधा सीधा कंपेयर कर लिया करो। एक और क्वेश्चन कराता हूं, ये है jee main 2019 का। इसमें देखो आपको ये family of straight lines given, P x plus q y plus r equal to zero. So this is family of straight lines, क्योंकि इसमें पी क्यू आर की बहुत सारी वैल्यूज हो सकती है, इनफाइनाइट वैल्यूज, तो अलग अलग वैल्यू के लिए अलग अलग straight line आएगी। तो infinite number of straight lines है ये। और इसमें देखो फोर आर है, तो आप क्या करो फोर से डिवाइड कर दो। ओके, फोर से डिवाइड करेंगे तो थ्री पी बाई फोर, यहाँ पे क्या आ जाएगा two q divided by four, और यहाँ पे आ गया आर। अब देखो इधर भी आर इधर भी आर, अगर इधर भी आर है इधर भी आर है तो डायरेक्टली आप कंपेयर कर लो, तो आपको दिख जाएगा x का वैल्यू कितना पुट किया गया है। x की जगह थ्री बाई फोर है, ध्यान से देखो। ओके, तो x का वैल्यू थ्री बाई फोर आ गया और y की जगह टू बाई फोर है, तो y का वैल्यू कितना आ गया टू बाई फोर, मतलब वन बाई टू। ठीक है, तो थ्री बाई फोर और one by two is the fix point. तो बस option A is the answer. तो all the lines are concurrent at three by four और वन बाई टू, ऑप्शन ए आ जाएगा। तो डायरेक्टली आप कंपेयर कर लो। इस तरह के क्वेश्चन ज्यादा फेमस है। आप दोनों को बराबर बराबर बना लो और फिर x और y को कंपेयर करके निकाल लो।
तो directly you will get the answer. ठीक है, तो ये ज्यादा फेमस है इस तरह के क्वेश्चंस, तो स्पेशली इस तरह के क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ऑप्टिक्स वाले प्रॉब्लम्स की। तो ऑप्टिक्स में आपको इमेज और फुट निकालना आना चाहिए, है ना। तो कोई भी एक पॉइंट गिवन है उसका इमेज, ये सिंपल फॉर्मूलाज है, इधर माइनस टू आएगा, इधर माइनस वन आएगा। और इसमें स्पेशली एक गलती लोग करते हैं, गलती ये करते हैं कि ये इधर रूट लगा देते हैं, और रूट वो लगाते भी नहीं है, बेसिकली उनको ट्रिपलेट की आदत होती है ना। जैसे अगर लाइन गिवन है three x plus four y, इस तरह की लाइन गिवन है three x plus four y minus seven, है ना, समथिंग लाइक दैट. तो अगर इस तरह की लाइन गिवन है ना, तो मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है वो डिनोमिनेटर में फाइव लिख देंगे, क्योंकि उनको आदत है ट्रिपलेट की। भाई हमें ट्रिपलेट की आदत होती है ना, थ्री फोर तो फाइव, तो बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे यहाँ पे फाइव लिख देंगे, बट फाइव आएगा क्या? फाइव नहीं आएगा, ट्वेंटी फाइव आएगा। भाई यहाँ पे अंडर रूट है ही नहीं, अंडर रूट नहीं है, तो three square plus four square, five मत लिखना, ट्वेंटी फाइव लिखना। ये गलती मतलब जाने अनजाने में हो जाती है <laughs> ठीक है, बट ये नहीं करनी है। तो यहाँ पे अंडर रूट नहीं है, ठीक है, ये गलती मत करना। और बाकी फॉर्मूलाज तो है ही, ठीक है, यस। तो <laughs> ये गलती स्पेशली हो जाती है, तो आप स्पेशली ध्यान रखना, आप अपने शॉर्ट नोट्स में लिख लो स्पेशली कि भाई थ्री फोर का फाइव नहीं होता है, ट्वेंटी फाइव होता है। अगर पांच और बारह है तो तेरह नहीं होता है, वन सिक्सटी नाइन होता है, थर्टीन का स्क्वायर आएगा <laughs> ठीक है, तो वो गलती मत करना। बाकी कुछ शॉर्टकट्स भी, जैसे एक्स एक्सिस में अगर आपको इसका इमेज निकालना है, इसमें ऐसे याद कर लो, एक्स एक्सिस में इमेज निकालना तो वाई के आगे माइनस लगा दो, वाई एक्सिस में इमेज निकालना तो एक्स कोऑर्डिनेट के आगे माइनस लगा दो। और स्पेशली ये लास्ट वाला इंपॉर्टेंट है कि y इक्वल टू एक्स में आपको मिरर इमेज चाहिए, y इक्वल टू एक्स में अगर मिरर इमेज चाहिए तो स्वैप हो जाएगा, a कॉमा बी का इमेज आएगा b comma a, alpha beta तो बीटा अल्फा, ठीक है। तो ये कुछ शॉर्टकट्स है जिसको आप डायरेक्टली क्वेश्चंस में यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं next topic which is angle bisector. दो टॉपिक बचे मेरे ख्याल से, नहीं तीन टॉपिक बचे अभी तो। तो यस, अगला है एंगल बाइसेक्टर, फिर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस और फिर होमोजेनाइजेशन, ठीक है। तो एंगल बाइसेक्टर सीधा मैं आपको एग्जांपल के थ्रू ही समझा देता हूं। दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक है एंगल बाइसेक्टर कंटेनिंग ओरिजिन या नॉट कंटेनिंग ओरिजिन वाले क्वेश्चंस, है ना। एक कैटेगरी तो ये है, आपको पूछेंगे find out angle bisector containing origin या नॉट कंटेनिंग ओरिजिन। और दूसरी कैटेगरी है आपको पूछेंगे कि find out acute angle bisector, या फिर पूछ सकता है कि find out obtuse angle bisector. तो ये एक्यूट ऑब्ट्यूस कैसे निकालते हैं, containing origin not containing origin कैसे निकालते हैं, दो चीजें आपको समझनी है, ठीक है। तो सीधा एक एग्जांपल से समझते हैं। देखो पहला स्टेप होता है कि आप कांस्टेंट टर्म को पॉजिटिव बना लो। तो यहां पे कांस्टेंट टर्म ऑलरेडी पॉजिटिव है तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। यहां पे नेगेटिव है, अगर ये नेगेटिव है तो माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो।
माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ गया। इसके नीचे क्या आएगा, इसके नीचे अंडर रूट होता है, है ना, तो इसके नीचे ट्रिपलेट ही आएगा, इधर फाइव आएगा और इधर थर्टीन आएगा, ठीक है। तो इस इसमें यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर आपको पूछा है डू नॉट कंटेनिंग ओरिजिन तो माइनस आएगा। देखो इसमें फिक्स होता है, इसमें फिक्स है, अगर कंटेनिंग ओरिजिन बोला है तो प्लस लोगे, डू नॉट कंटेनिंग ओरिजिन बोला है तो माइनस लोगे। Containing origin plus, not containing origin minus, ये फिक्स है, ठीक है। तो अपने को पूछा है डू नॉट कंटेनिंग ओरिजिन तो माइनस ले लो बस। अब इसको सॉल्व कर लो, इसको सॉल्व कर लोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगेन हम कैलकुलेशन में नहीं पढ़ेंगे, इसको सॉल्व कर लो, इनमें से कोई ना कोई आपका एक आंसर आ रहा होगा। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर है क्या? कांस्टेंट को पॉजिटिव बनाओ, कांस्टेंट को पॉजिटिव बनाओ, नीचे आएगा under root of a square plus b square, इधर भी वही आएगा, तो ट्रिपलेट आप लगा लो। और माइनस क्यों लगाया, क्योंकि नॉट कंटेनिंग ओरिजिन बोला, अगर कंटेनिंग ओरिजिन तो प्लस, ठीक है, नॉट कंटेनिंग ओरिजिन तो माइनस, ये फिक्स है, ठीक है। अब इधर आ जाओ कि अपने को निकालना है एक्यूट एंगल बाइसेक्टर, तो इसके लिए भी मेथड सेम है। मेथड यहाँ पे क्या है, प्लस सेवन है, तो सिंस यहाँ पे प्लस सेवन है तो हम कुछ भी चेंजेस नहीं करेंगे। कांस्टेंट टर्म ऑलरेडी पॉजिटिव है, यहाँ पे नेगेटिव है कांस्टेंट, तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो माइनस वन से मल्टीप्लाई कर लो, और नीचे क्या आएगा, इसके नीचे फाइव आएगा, इसके नीचे थर्टीन आएगा। और अब बताओ कि इधर प्लस लगाएंगे माइनस लगाएंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपको पूछा है एक्यूट एंगल बाइसेक्टर, तो अब आपको निकालना पड़ेगा A one A two plus B one B two का वैल्यू। तो इसका वैल्यू निकालो आप, कितना आएगा इसका value, A one is this, है ना, एक्स का कोएफिशिएंट और इधर एक्स का कोएफिशिएंट, फिर वाई का कोएफिशिएंट और इधर वाई का कोएफिशिएंट, ठीक है। तो ये तो अल्टीमेटली ये कितना आएगा, माइनस थर्टी सिक्स और प्लस ट्वेंटी नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। इसका जो भी साइन आ रहा है, अगर आप ये साइन इधर लगाओगे तो ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर मिलता है। आप सिंपल ऐसे याद करो, A one A two plus B one B two का जो भी साइन है वो साइन लेने से ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर मिलेगा। लेकिन आपको चाहिए एक्यूट, तो आप ऑपोजिट साइन ले लो, मतलब हम बीच में क्या लगाएंगे, हम बीच में प्लस लगाएंगे। ये चमक गया, A one A two plus B one B two का जो भी साइन है, आप यहाँ पे टेबल भी बना सकते हो, A one A two plus B one B two, अगर इसका वैल्यू नेगेटिव है तो नेगेटिव लेने से ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर मिलेगा, अगर इसका वैल्यू पॉजिटिव है तो पॉजिटिव लेने से ऑब्ट्यूस एंगल बाइसेक्टर मिलेगा। तो एक्यूट के लिए उल्टा कर लो, तो एक्यूट एंगल बाइसेक्टर के लिए प्लस और माइनस, ठीक है। तो हमारे यहाँ नेगेटिव है तो हमने प्लस ले लिया, एक्यूट आ जाएगा, ये चमक गया। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को यूज करके आराम से आप एंगल बाइसेक्टर्स निकाल सकते हो।
अब अगला है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस, इसको भी रिवाइज कर लेते हैं। पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस में दो स्ट्रेट लाइंस को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अगर आपके पास equation of two straight lines है तो दोनों स्ट्रेट लाइन को मल्टीप्लाई कर दो। कौन कौन से टर्म्स आएंगे जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, ये जनरल इक्वेशन है बेसिकली, ये सारे टर्म्स आएंगे। और general equation pair of straight line कब रिप्रेजेंट करेगा, तो इसका शॉर्टकट आपको याद ही है, डिटर्मिनेंट अगर जीरो होगा then only this will represent pair of straight lines. अगर डिटर्मिनेंट जीरो होगा then only this will represent pair of straight lines. इसका एक तरीका मैंने आपको बताया था, जो बच्चे नए हैं उनको नहीं पता होगा। इसको याद करने का तरीका सिंपल ऐसा है कि all honest girls having boyfriend go for college, go for college, ठीक है। तो ये ऐसे याद कर लो। अगर डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो आ गया तो ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, अगर डिटर्मिनेंट के वैल्यू जीरो नहीं आएगा तो फिर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन नहीं है, कोई ना कोई कोनिक होगा, वो कोनिक सेक्शन में हम पढ़ेंगे, ठीक है। बट ये डिटर्मिनेंट कैसे याद करना है वो क्लियर है, all honest girls having boyfriend go for college, <laughs> ठीक है। तो यस, इस तरह से याद कर लो। अगर डेल्टा का वैल्यू जीरो आ गया then this will represent pair of straight lines, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं pair of straight lines passing through origin. तो पासिंग थ्रू ओरिजिन में तीन ही टर्म्स आएंगे। This is the general equation of pair of straight lines passing through origin. इसमें बेसिकली मतलब इसको अगर आप फैक्टराइज करोगे तो दो लाइंस आ रही होगी, पहली लाइन होगी y equal to m one x और दूसरी लाइन आ रही होगी y equal to m two x। मतलब दोनों जो straight line है both are passing through origin. अच्छा, इसको फैक्टराइज करेंगे कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल यही ले लो आप, ये आपको एक pair of straight lines passing through origin given है, इसको फैक्टराइज करके बताओ। तो फैक्टराइज करने का मेथड सिंपल होता है, y को पुट कर दो mx, है ना, तो y को mx put कर दो, minus twenty x into m x, और यहाँ पे आ जाएगा seven m square x square equal to zero. तो देखो एक्स स्क्वायर, इधर भी x square x square cancel, तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख गया, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गया। और इस क्वाड्रेटिक को फैक्टराइज कर लो, तो अगेन हम कैलकुलेशन में नहीं पढ़ रहे, इस क्वाड्रेटिक को फैक्टराइज करेंगे तो m की दो वैल्यू आएगी, है ना। क्वाड्रेटिक को फैक्टराइज करोगे तो m की दो वैल्यू आएगी, तो बस वही दोनों straight line है, है ना। m की वैल्यूज निकाल लो आप, तो पहली straight line है y equal to m one x और दूसरी straight line है y equal to m two x, तो बस ये दोनों लाइन आ जाएगी। तो कर लोगे क्या कैलकुलेशन? तो सिंपल, अगर आपको pair of straight lines given है which is passing through origin और उसको फैक्टराइज करना है तो y को पुट कर दो mx। तो जैसे ही y को mx put करोगे क्वाड्रेटिक आएगा, m की दो वैल्यू आ जाएगी, m की दो वैल्यू आ गई तो दोनों straight line भी आ गई, तो दोनों straight line आ गई, तो ये फैक्टराइज हो गया।
ठीक है। और फैक्टराइज का उल्टा करना है तो दोनों को मल्टीप्लाई कर लो। अगर आपको दोनों लाइंस गिवन है और दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस आ जाएगा। तो मल्टीप्लाई करोगे तो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन आएगा, फैक्टराइज करोगे तो वापस दो लाइन में टूट जाएगा, ठीक है। तो यही सिंपल मेथड है। और आगे बढ़ते हैं, angle between pair of straight lines, तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला है, है ना। तो you need to remember this, two under root of h square minus a b upon a plus b. और इसमें स्पेशल केसेस भी बनेंगे। अगर ए प्लस बी का वैल्यू जीरो है तो, तो डिनोमिनेटर जीरो है तो tan theta not defined, और tan theta not defined है तो थीटा का वैल्यू पाई बाई टू आएगा, मतलब दोनों लाइंस परपेंडिकुलर होगी। और अगर h square equal to a b है तो, तो फिर एच स्क्वायर इक्वल टू अगर ए बी है तो, अगर h square equal to a b है तो tan theta zero आएगा, तो थीटा का वैल्यू भी जीरो आएगा। और थीटा अगर जीरो आएगा इसका मतलब दोनों लाइन के बीच में एंगल जीरो है, ठीक है। मतलब basically both the lines will coincide. Yes, तो अगर ए प्लस बी जीरो है तो पाई बाई टू, ये स्पेशल केसेस हो गए बेसिकली। और अगर h square equal to a b है तो थीटा जीरो है ना। तो यही स्पेशल केसेस यहाँ पे लिखे हुए हैं। अगर h square equal to a b है तो थीटा जीरो आएगा, थीटा जीरो आएगा तो कोइंसाइड करेंगी दोनों लाइंस। और अगर ए प्लस बी जीरो है then both the lines will be at right angle, मतलब दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री का आएगा। और अगर, अगर h का वैल्यू जीरो है, अगर h का वैल्यू जीरो है तो बेसिकली ये आपको पता होना चाहिए कि lines will be equally inclined to coordinate axes. Lines will be equally inclined मतलब एंगल सेम बनेगा, है ना। मतलब basically let's say for example एक लाइन ऐसी है और दूसरी लाइन ये L1 ये L2, तो दोनों का एंगल सेम होगा, है ना। एक्स एक्सिस के साथ दोनों की दोनों जो लाइन है उनका angle will be same, equally inclined to x axis अगर h equal to. तो ये तीन कंडीशन आपको एकदम पता होनी चाहिए, ठीक है, कभी भी, क्योंकि इसके ऊपर मेजॉरिटी क्वेश्चंस स्पेशल केसेस के ऊपर ही आएंगे। तो अगर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में अगर कोई क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर रहे हो तो वो इस वाली स्लाइड से आएगा, ठीक है। अगर a plus B zero है तो दोनों परपेंडिकुलर, मतलब दोनों लाइन के बीच का एंगल 90 डिग्री। अगर h square equal to a b है तो दोनों कोइंसाइड ही कर जाएगी, एल वन एल वन, ठीक है। और इक्वली इंक्लाइंड कब आएगी, if h is equal to zero. तो ये तीन स्पेशल केसेस सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा, एक और चीज इसमें, अगर आपको एंगल बाइसेक्टर निकालना है, जैसे हमने पहले भी एंगल बाइसेक्टर निकाले, तो बेसिकली let's say आपको दो लाइन गिवन है, both the lines are passing through origin, और इनके एंगल बाइसेक्टर्स निकालने हैं आपको। तो एंगल बाइसेक्टर की डायरेक्ट इक्वेशन ये होती है, again you need to remember this, ठीक है, इसको भी याद करना पड़ेगा। अ, अगर आपको ये pair of straight line given है, मान लो ये L1 है, ये L2 है, और इन दोनों की कंबाइंड इक्वेशन गिवन है a x square plus two h x y plus b y square, है ना, तो ये आपको दे देंगे।
और आपसे ये पूछेंगे कि फाइंड आउट एंगल बाइसेक्टर्स, है ना। तो एंगल बाइसेक्टर मतलब एक लाइन ऐसी होगी जो कि इन दोनों के बीच का जो एंगल है उसको बाइसेक्ट कर रही होगी। तो let's say this is the line, ये एंगल और ये एंगल लेट से बराबर है, और दूसरा एंगल बाइसेक्टर लेट से ऐसा है कुछ ना, मतलब दो एंगल बाइसेक्टर आएंगे ना, this is angle bisector one, और एंगल बाइसेक्टर्स की भी कंबाइंड इक्वेशन है ये। तो ये पेयर ऑफ straight lines है, है ना। तो x square minus y square upon a minus b और x y divided by h. तो बस यहाँ पे टू एच नहीं है, खाली एच, ये ध्यान रखना, ये गलती भी हो जाती है बहुत बार, क्योंकि एक्स वाई का कोएफिशिएंट ले लेते हैं लोग, <laughs> वो नहीं करना है, इट इज सिंपली एच, ठीक है। तो ये याद ही करना पड़ेगा और कोई उपाय नहीं है, इसका डेरिवेशन बहुत लेंदी है, रेगुलर क्लासेस में करते हैं बट अभी तो बिल्कुल टाइम है ही नहीं, ठीक है। अच्छा, last topic which is homogenization. तो होमोजिनाइजेशन में अगेन आपको दो चीजें समझनी है कि कब लगाना है और कैसे लगाना है, ठीक है। ये दो चीजें अगर आपको समझ में आ गई ना तो ये टॉपिक आराम से हो जाएगा, है ना। क्यों लगाना है? क्योंकि नंबर चाहिए <laughs> ठीक है, तो नंबर लाने हैं ना भाई, नंबर लाने हैं तो लगाना पड़ेगा। तो कब लगाना है वो समझ लो। तो देखो, अगर आपके पास लाइफ में ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए कि आपको एक कर्व गिवन है, ध्यान से सुनना मेरी बात, है ना, एक कर्व कोई भी दुनिया का कोई भी एक रैंडम कर्व है जो आपको गिवन है और एक straight line गिवन है, है ना। तो एक मान लो ये लाइन गिवन, तो ये लाइन गिवन है, ये कर्व गिवन है, ये लाइन और कर्व दोनों गिवन है, है ना। अगर लाइफ में ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए कि एक लाइन गिवन है, एक कर्व गिवन है, और फिर आपको बोल रहा है कि ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शंस है उनको ज्वाइन करो ओरिजिन के साथ, तो हमने ज्वाइन भी कर दिया, मान लो ये ए है, ये बी है, और दोनों के दोनों जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उनको ज्वाइन करो ओरिजिन के साथ। तो दो straight line दिख रही है, ये एक straight line है, ये भी एक straight line है, and both the straight lines are passing through origin. तो अगर दोनों को एक साथ अगर देखा जाए, so this is nothing but this is pair of straight lines passing through origin. तो इन दोनों की जो कंबाइंड इक्वेशन आएगी वो कुछ इस फॉर्मेट में आएगी ना, a x square plus two h x y plus b y square. Okay, तो ये ओ ए और ओ बी की कंबाइंड इक्वेशन अगर आपसे पूछी जाए then you will use homogenization. तो पहले तो ये क्लियर है कि होमोजेनाइजेशन कब करना है, वो तभी करना है जब एक लाइन गिवन है, एक कर्व गिवन है, और फिर आपको बोलेंगे कि इनके जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उनको ओरिजिन के साथ ज्वाइन करो, और ओरिजिन के साथ ज्वाइन करोगे तो दो straight line आएगी, इन दोनों straight line की कंबाइंड इक्वेशन बताओ, then you will use homogenization, ठीक है। और दूसरा क्या है कि कैसे लगाना है, तो कैसे लगाना है उसके लिए आपको एक ये जो straight line गिवन होगी ना, let's say for example straight line ये गिवन है two x plus three y equal to four, तो जो भी आपको straight line गिवन है वहां से आप वन का वैल्यू निकाल लो, फोर से डिवाइड कर दो, तो टू एक्स बाई फोर और थ्री वाई बाई फोर, तो यहां से ये वन का वैल्यू आ गया। और एक बार वन का वैल्यू आ गया तो अब आप जो भी आपका कर्व है उसको होमोजेनाइज कर सकते हो। उसमें बेसिकली सबकी डिग्री सेम बनानी पड़ेगी। तो होमोजेनाइजेशन में होमो का मतलब ही होता है सेम, ठीक है, तो आपको सबकी पावर सेम बनानी है। इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं होमोजेनाइजेशन। एक एग्जांपल से समझते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये है ना, तो पहले तो इस क्वेश्चन को आप आराम से पढ़ो। ये कह रहा है find the value of m if the line joining origin, देखना क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना। तो ये कह रहा है line joining origin to the points common. Points common मतलब point of intersection. Common point का क्या मतलब होता है? पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। तो points common to this curve and this line, मतलब बेसिकली ये क्या कहना चाहता है, एक कर्व है, एक लाइन है और ये कॉमन पॉइंट्स है। कॉमन पॉइंट्स को ज्वाइन करना है ओरिजिन के साथ, यही तो बोल रहा है। Find the value of m if line joining origin, line joining origin with the common points, origin को ज्वाइन करना है कॉमन पॉइंट्स के साथ, तो वहां से जो भी आएगा वो दोनों लाइन राइट एंगल पे है। अच्छा, तो आपको क्वेश्चन में ये भी गिवन है कि ये जो पेयर ऑफ straight line है उनके बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री का एंगल है, और अगर पेयर ऑफ straight line के बीच में एंगल 90 डिग्री का है तो उसकी कंडीशन क्या होती है, ए प्लस बी जीरो ना। अभी तो हमने पढ़ा था कि भाई 90 डिग्री तभी आएगा जब ए प्लस बी जीरो होगा। तो आप ये पेयर ऑफ straight line की इक्वेशन निकालो और फिर ए प्लस बी को जीरो कर दो, वहां से एम का वैल्यू आएगा। आपको क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है कि भाई दोनों straight line जो है pair of straight line, basically diagram पे मत जाओ, बट इनके बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री गिवन है। अगर 90 डिग्री है तो वो तभी आएगा जब ए प्लस बी जीरो होगा। ए प्लस बी जीरो कर दो बस आप। तो यहाँ पे ऑलरेडी वन का वैल्यू गिवन ही है, तो ये जो कर्व है x square plus y square plus x, अच्छा यहाँ पे एक्स है तो एक्स इंटू वन लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे वाई है तो इसकी पावर भी इंक्रीज करनी पड़ेगी क्योंकि ये खाली वाई है, अपने को स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो इधर भी एक वन आएगा और माइनस एम, और इधर आएगा वन का स्क्वायर, क्योंकि इसकी जो डिग्री है वो दो बढ़ानी पड़ेगी ना, ये कांस्टेंट टर्म है तो कांस्टेंट टर्म की डिग्री क्या है, जीरो, लेकिन अपने को बनाना है डिग्री टू, ये भी डिग्री टू है, ये भी डिग्री टू है, सबको डिग्री टू बनाना है, ठीक है, होमोजेनाइज करना है, मतलब सबकी पावर सेम। यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन का वैल्यू पुट कर दो, तो वन का वैल्यू है एक्स प्लस वाई, ठीक है, minus two y into x plus y. तो आप देखो ये सारे डिग्री टू हो गए ना, एक्स स्क्वायर एक्स वाई सब डिग्री टू है, और यहाँ पे आप लिख दो एक्स प्लस वाई का whole square, this is equal to zero. तो बताओ एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या आएगा, एक्स स्क्वायर का वन आ रहा है, ठीक है, यहां से एक और वन आ रहा है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, और यहां से आ जाएगा माइनस एम। ये आ रहा है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, ये आ रहा है। जो एक्स वाई का कोएफिशिएंट है उससे हमें मतलब नहीं है तो हम निकालेंगे भी नहीं, तो एक्स वाई का कुछ ना कुछ आ रहा होगा, हमें उससे मतलब नहीं है, हमें बस वाई स्क्वायर से मतलब है। तो वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट बताओ, तो वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट इधर से तो वन है, इधर से माइनस टू है और इधर से माइनस एम आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट है इक्वल टू जीरो। अब आपको क्या करना है, आपको a plus B, और ये a plus B मतलब क्या, a is the coefficient of x square and b is the coefficient of y square, तो a plus b zero कर दो बस। अब इसके बाद क्या करना है, a plus b zero, a plus b मतलब coefficient of x square, coefficient of x square is this and coefficient of y square that is minus one minus m, इसको जीरो कर दो। तो यहां से कितना आ जाएगा, यहां से आ जाएगा one equal to two m आ जाएगा ना, तो m का वैल्यू वन बाई टू आ जाएगा। तो यहां से m का वैल्यू वन बाई टू आ गया, सिंपल। यस, तो फाइनल आंसर is m का वैल्यू वन बाई टू। अरे चमक गया, यस और नो? तो m का वैल्यू फाइनली वन बाई टू आ जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर है क्या? होमोजेनाइजेशन कब करते हैं? तभी करते हैं जब एक कर्व गिवन है, लाइन गिवन है, ओरिजिन को ज्वाइन करना है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के साथ, और ये दोनों जो लाइन है उसकी कंबाइंड इक्वेशन आपसे पूछी जाए। और कभी-कभी इक्वेशन भी नहीं पूछेंगे, आपको दे देंगे कि एंगल कितना है, और अगर एंगल गिवन है तो बस कंडीशन यूज कर लो ए प्लस बी जीरो। कभी-कभी ये भी बोल देंगे कि एंगल, मान लो एंगल गिवन नहीं है, तो कभी-कभी ये बोल देंगे कि भाई दोनों जो लाइन है वो इक्वली इंक्लाइंड है, तो उसमें फिर आप h को जीरो कर देना, यहां पे जो भी आ रहा होगा h equal to zero. If the lines are equally inclined, उसमें स्पेशल केस क्या होता है, h equal to zero. या कभी-कभी आपको बोलेंगे कि लाइंस आर कोइंसाइडिंग, अगर कोइंसाइडिंग बोलेगा तो आपको यहां पे यूज करना पड़ेगा h square equal to A B. तो ये तीन जो स्पेशल केस मैंने बताए थे ना वो सुपर इंपॉर्टेंट है। वो स्पेशल केस कहां गए, ये वाले है ना, ए प्लस बी जीरो तो राइट एंगल, अगर h square equal to A B है तो कोइंसिडेंट, और इक्वली इंक्लाइंड है तो h equal to zero. इन तीन में से ही क्वेश्चन बनेंगे, होमोजेनाइजेशन में भी इन तीन में से ही क्वेश्चन बनेंगे। तो ये सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और इसी के साथ हमारा स्ट्रेट लाइंस समाप्त होता हुआ, ठीक है। बाकी नोट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, इधर अपडेट कर देंगे live daily dot me slash atoms पे। स्पेशल क्लास अपनी है साढ़े बारह बजे, तो डेफिनेटली उसको याद रखना। अगर आपको straight line के क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है स्पेशली, तो आप साढ़े बारह बजे जो अपनी स्पेशल क्लास है उसमें आ जाना। और दूसरी एक और स्पेशल क्लास है जो कि चार बजे है, तो आज के दिन में दो स्पेशल क्लास है, आप दोनों को डेफिनेटली अटेंड कर लेना। पहली क्लास में हम straight line के क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और दूसरी क्लास में वेक्टर के। तो वेक्टर के भी मैं आपको प्रैक्टिस करा दूंगा, क्योंकि कल वाली स्पेशल क्लास में काफी सारे बच्चे बोल रहे थे वेक्टर में अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं है, तो उसके भी मैं आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा दूंगा, ठीक है। बाकी अगर आप प्लस पे आ रहे हो तो, तो बेहतरीन है, क्योंकि यहाँ पे अपना ऑल स्टार बैच ऑलरेडी चल रहा है। ऑल स्टार बैच 2022 वाले जो एस्पिरेंट है उनके लिए, और डेफिनेटली इसमें हम काफी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको करा रहे हैं। तो अगर आपको स्पेशली लास्ट मिनट पे क्वेश्चन ज्यादा प्रैक्टिस करने हैं तो डेफिनेटली ऑल स्टार बैच है, एमसीक्यू क्रैश कोर्स है, ये सारे कोर्सेज अपने प्लस पे चल रहे हैं, ठीक है। ये भी 2022 वाले एस्पिरेंट के लिए, और जो 23 एस्पिरेंट है उनके लिए नया बैच भी स्टार्ट होने जा रहे हैं, ठीक है। दैट नया batch will be starting from thirteen April.
तो थर्टीन अप्रैल से हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का बैच है, उसमें आपको Unacademy Atoms की पूरी टीम पढ़ाएगी। तो डेफिनेटली आप सारे एजुकेटर से पढ़ सकते हो। एंड इसमें हम सब कुछ करेंगे, डीपीपी शीट, क्वेश्चंस, पूरा साल भर का कोर्स होगा, एवरीथिंग विल बी देयर। उसमें आपके मॉक टेस्ट भी होंगे, question solving, practice sessions, doubt sessions, सब कुछ उसमें होगा, ठीक है। साल भर का बैच है। तो डेफिनेटली यार अगर आप 2023 एस्पिरेंट हो तो, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे एक साल का सब्सक्रिप्शन प्लान कर लेना चाहिए, एक साल या डेढ़ साल, है ना। अगर आप जेई एडवांस को टारगेट कर रहे हो तो थोड़ा टाइम ज्यादा है अपने पास। और बाकी जो 22 एस्पिरेंट है उनको भी मैं डेफिनेटली बोलूंगा कि अगर आप प्लस पे आते हो तो बहुत सारे कोर्सेज है, लास्ट मिनट रिवीजन कोर्स है, मंजिल बैच है, ऑल स्टार बैच है, एमसीक्यू क्रैश कोर्स है, तो काफी सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा। अगर आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है तो क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए कोर्सेज है, अगर आपको थ्योरी देखनी है तो थ्योरी के लिए काफी कोर्सेज है, revision courses are there, crash courses are there, तो वो सारी चीजें आपको प्लस पे मिल जाएगी। You will get unlimited access of everything. तो अगर आप सेकंड अटेम्प्ट को भी टारगेट कर रहे हो तो सेकंड अटेम्प्ट के लिए भी आपको यहाँ पे काफी सारी चीजें मिल जाएगी, so that you can improve. इसमें बहुत सारे मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे, है ना। टोटल आई थिंक 25 मॉक टेस्ट है, तो वो सारे मॉक टेस्ट आपको प्लस के सब्सक्रिप्शन में मिलते हैं। तो आप एक बार 3 महीने का 6 महीने का प्लान कर लोगे तो you can avail all this benefits, ठीक है। तो इससे आपको डेफिनेटली फायदा तो होगा ही। You can use NVLIVE ताकि आपको Maximum DISCOUNT मिल जाए, है ना। जो भी आप सब्सक्रिप्शन प्लान कर रहे हो प्लस या आइकॉनिक, उसमें NVLIVE यूज कर लेना, so that you will get maximum discount. अब डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस ये होता है कि आइकॉनिक में you will get personal coach, personal coach, study material hard copy में मिलता है, ठीक है। तो ये सारे टेस्ट का एनालिसिस है, वर्कशॉप्स है, स्टडी प्लानर है, प्रॉपर आपका टाइम टेबल बनेगा, ठीक है। बाकी फ्री टेस्ट सीरीज आपके लिए चल रही है, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज, तो डेफिनेटली आप इसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। ये हर संडे को है, ठीक है, तो इसमें आप पार्टिसिपेट कर लेना। और अनअकैडमी कॉम्बैट, ये भी हर संडे को है, ठीक है। यस सर, JEE Flash के नोट्स, हाँ नोट्स मैं आज ही आज मैं डलवा दूंगा, ठीक है। तो आप डेफिनेटली टेंशन मत लो और सारे नोट्स आप डाउनलोड कर पाओगे फॉर श्योर, ठीक है। चलो बाकी मिलते हैं, अभी आपकी नेक्स्ट क्लास भी स्टार्ट होने वाली है साक्षी मैम की, बहुत जल्दी 5 मिनट का आप रेस्ट ले लो <laughs> उसके बाद केमिस्ट्री की क्लास आपकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye, take care.